हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि NTPC के एग्ज़ाम आपके कब तक हो सकते हैं और रेलवे की तरफ से न्यू अपडेट क्या आई है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए गवर्नमेंट जॉब की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज ही की डेट में रेलवे ने NTPC का जो AE का एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया है और उसकी जो एग्ज़ाम डेट है वो तीन सात यानी कि तीन तारीख जुलाई को उसका जो है एग्ज़ाम कंडक्टेड कराया जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं कि एग्ज़ाम जो है अब रेलवे कंडक्ट कराना स्टार्ट कर चुका है और आज ही की डेट में यूपीएससी आईएएस आईएएस का भी एडमिट कार्ड रिलीज़ हुआ है। उसकी जो डेट है उस डेट है वो 24 जून 2021 है और ईपीएफओ का भी डेट है, लेकिन ईपीएफओ की जो एग्ज़ाम डेट है वो बहुत ही दूर है, वो नौवें महीने के अंदर है। तो आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि जो रेलवे है अब बहुत जल्दी में है और आपका NTPC AE का एग्ज़ाम जो है वो एक दिन के अंदर ही ख़त्म हो जाएगा, एक या दो दिन उसके अंदर लगेंगे। उसके बाद आपका जो है नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक से, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि NTPC 7th phase के जो एग्ज़ाम है वो नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक से आपके जो है शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि 7th phase के लिए जो कैंडिडेट हैं वो ज़्यादा कैंडिडेट नहीं बचे हैं, छः से सात लाख कैंडिडेट जो हैं वो बचे हुए हैं। तो उनके एग्ज़ाम कंडक्टेड कराने के लिए तीन से चार दिन रेलवे बोर्ड को चाहिए। उसके बाद आपका कुछ दिन के बाद आपका जो है आंसर की जारी कर दी जाएगी और फिर उसका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा NTPC का। उसके बाद आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा कि आपको दो महीने मिल जाएं या तीन महीने मिल जाएं सीबीटी टू के लिए, क्योंकि सीबीटी टू की तैयारी आपने अगर शुरू से नहीं की, अगर आप अब से स्टार्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लेकिन अगर आप रिजल्ट के बाद से स्टार्ट करना चाहेंगे तो वो जब तक बहुत देर हो जाएगी, क्योंकि RRB जो वो बहुत ही कम टाइम देता है अपने सीबीटी टू के लिए। जैसा कि हमने रेलवे का जो जूनियर इंजीनियर का एग्ज़ाम हुआ था उनके उसके लिए सीबीटी टू में उन्होंने सिर्फ चौदह दिन का जो है टाइम दिया था, यानी कि सीबीटी फर्स्ट का जो रिजल्ट आया था उसके दो हफ्ते बाद ही, यानी कि उसी दिन उन्होंने सीबीटी टू की जो है डेट रिलीज कर दी थी कि जो आपका सीबीटी टू होगा वो दो हफ्ते बाद इस डेट को होगा।
सेंटर जारी नहीं किए थे, लेकिन डेट जारी कर दी थी। उसी प्रकार से NTPC के अंदर भी जिस दिन आपका सीबीटी फर्स्ट का रिजल्ट आएगा, आपके सीबीटी टू की जो डेट है वो जारी कर दी जाएगी कि आपका सीबीटी टू जो है वो इस दिन कंडक्ट कराया जाएगा। और रही बात ग्रुप डी की, तो जो ग्रुप डी का एग्ज़ाम है वो मुझे ऐसा लगता है कि NTPC के बाद ही होगा, क्योंकि ग्रुप डी के अंदर भी जो कैंडिडेट हैं बहुत ज़्यादा हैं, तो उनका एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए भी ढाई से तीन मंथ का जो है टाइम आरआरबी के लिए चाहिए। तो आरआरबी पहले चाहेगा कि जो NTPC की वैकेंसी है उनको जो है एनसी फुलफिल कर लिया जाए, उस रिक्रूटमेंट को पूरा कर लिया जाए, क्योंकि जो ग्रुप डी का टाइम है एग्ज़ाम एग्ज़ाम के अंदर उनको तीन महीने लग जाएंगे। इतने आरआरबी के जो NTPC के छात्र हैं वो वेट नहीं कर सकते। तो NTPC का अगर ये सिक्स फेज कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद NTPC के अंदर सात लाख के करीब जो है कैंडिडेट सीबीटी टू के लिए चुने जाएंगे और उनके लिए सिर्फ एग्ज़ाम कंडक्ट कराने की जो टाइम होगा चार से पाँच दिन के अंदर उन सभी लोगों का जो है एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाएगा। उसके बाद ही आपका जो है सी सी बी टी फर्स्ट यानी कि ग्रुप डी का जो सी बी टी फर्स्ट है वो कंडक्ट कराया जाएगा। अगर आप रेलवे बोर्ड की रेलवे बोर्ड की भी पल पल अपडेट से अपडेट रहना चाहते हैं और किसी भी जो गवर्नमेंट जॉब निकलती है उससे आप अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.